जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी daily current affairs की क्लास पर। आज है 11 January 2024 और 11 January 2024 से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट current affairs होने वाली है उसे मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। आप अपने साथ कॉपी पेन लेकर के बैठे और हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट कीजिए अपने नोटबुक पर। तो आइए देखते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूरे जोश के साथ, पूरे होश के साथ आज के सेशन का आगाज करते हैं। तो पहला प्रश्न ये रहा, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स अभी जारी हुआ है जनवरी मंथ में 2024 में। आपसे पूछा जा रहा है इसमें भारत को कौन सी रैंक मिली है? What is the rank of India in the Henley Passport Index 2024? तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, भारत की जो रैंक है वो 80 है। देखिए भारत की रैंक पहले भी 80 थी और इस बार भी 80 है। अभी जुलाई मंथ में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स यहाँ पे जारी किया गया था और भारत को तब भी रैंक 80 मिली थी और अभी जनवरी 2024 में भी भारत की रैंक क्या है, 80 है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये किसके द्वारा जारी किया जाता है तो नाम में ही छुपा हुआ है ये कौन जारी करता है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है Henley partners, Henley and partners के द्वारा, याद रखिएगा किसके द्वारा, हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा रिलीज किया जाता है। The Henley Passport Index 2024 it has been released by Henley and Partners. इसमें 199 पासपोर्ट हैं और 227 यात्रा स्थलों को इसमें शामिल किया गया है। अब देखिए यहां पर आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि कौन-कौन से देश सबसे पहले स्थान पर है। तो आप याद रखिएगा इसमें जापान है, फ्रांस है, जर्मनी है, स्पेन है और सिंगापुर और इटली है। इन सभी देशों को सबसे पहला स्थान दिया गया है, संयुक्त रूप से इन सभी को पहला स्थान दिया गया है। वहीं पे अगर हम बात करें तो फिनलैंड, दक्षिण कोरिया, स्वीडन, इन सभी को सेकंड प्लेस, दूसरा स्थान दिया गया है। तो दोस्तों इन देशों के जो पासपोर्ट है जो फर्स्ट स्थान पर है, 194 कंट्रीज में यहाँ पे ट्रैवल कर सकते हैं बिना वीजा के परमिशन के। यहाँ पर इतना स्ट्रांग है इनका पासपोर्ट। अब देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं कि तीसरा स्थान किस देश को मिला है, तो ये है डेनमार्क, आयरलैंड, नीदरलैंड और ऑस्ट्रिया। इन्हें थर्ड प्लेस मिला है। यहीं पे अगर हम बात करें तो भारत की प्लेस 80 है और भारत के साथ उज्बेकिस्तान को शामिल किया गया है। तो दोनों कंट्रीज को कौन सा प्लेस मिला है, 80 प्लेस मिला है। और जो भारत के सिटीजन है वो 62 देशों में यात्रा कर सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं। देखिए अभी हाल ही में मैंने आपको बताया था एक और इंपॉर्टेंट इंडेक्स जारी किया गया था, आर्ट एंड कैपिटल इंडेक्स। तो आर्ट एंड पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक कौन सी है? भारत यहाँ पे 66 प्लेस पर है आर्ट एंड पासपोर्ट इंडेक्स में, अभी जारी हुआ था, मैंने आपको बताया था।
देखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा देश है जिसका पासपोर्ट सबसे ज्यादा वीकेस्ट है, तो दुनिया का सबसे जो कमजोर पासपोर्ट है वो है अफगानिस्तान देश का। ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है। अफगानिस्तान कौन ही जाना चाहेगा जहां पर तालिबानों का यहाँ पे शासन है, और यहाँ पर अफगानिस्तान को 104 स्थान प्राप्त हुआ है और यहाँ पर इसके जो पासपोर्ट धारक है 28 कंट्रीज को विजिट कर सकते हैं। पाकिस्तान को 101 रैंक मिली है, अमेरिका को सेवेंथ रैंक यहाँ पर प्रदान की गई है। दोस्तों यहाँ पे बात आ रही है बहुत सारे सूचकांक की, तो मैं आपको मेजर इंडेक्सेस बता रहा हूं जिसमें भारत की रैंक आपसे पूछी जा सकती है। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में, तो भारत को यहाँ पे सेवेंथ प्लेस मिला है। अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सबसे पहले स्थान पर है, तो फर्स्ट से लेकर थर्ड तक किसी भी देश को प्लेस नहीं मिला है और फोर्थ प्लेस पे डेनमार्क है। फोर्थ प्लेस पे कौन सा देश है, तो ये डेनमार्क आपको याद रखना है, जिसे चौथा स्थान मिला। इसके बाद एस्टोनिया है। Henley passport index Bharat 80 place पर था। अब बात करते हैं विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में, तो फ्रेंड्स भारत को उसमें 161 प्लेस मिला है और ये विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। क्या नाम है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा इसे जारी किया जाता है। इसे आप नोट कीजिएगा। इसमें सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है? नॉर्वे सबसे पहले स्थान पर है। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे आखिरी प्लेस पर कौन है, लास्ट प्लेस पर कौन है, तो नॉर्थ कोरिया सबसे आखिरी प्लेस पर है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं daily current affairs 11 January 2024 के, और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta. लगातार 771 डेज से आपको current affairs पढ़ा रहा हूं। डेली 6 एम पर हम लाइव आते हैं। अब जो हमारा एक नया आज से आपको यहाँ पर स्लोगन देखने को मिलेगा हमारी क्लास का, वो है अब हर घर current affairs. दोस्तों सबसे कम समय में आपको current affairs प्रोवाइड किया जाता है। 30 मिनट में आपको 300 से 400 इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ पे उपलब्ध करवाई जाती है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर ल्यूसेंट स्टैटिक जीके मिलता है और यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश, सबसे खास बात दोस्तों, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको क्लास प्रोवाइड की जा रही है। दोस्तों Studykar Application है, ये गूगल प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा, जहां पर आपको रेगुलरली इस क्लास की पीडीएफ भी प्रोवाइड की जा रही है। आप यहां पर ई बुक्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं, मैराथन क्लास की भी पीडीएफ आपको यहां पर मिल जाएगी और Monthly Current Affairs की। Raja Gupta Currentaffair हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है, आप इसे ज्वाइन कीजिएगा इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए, ठीक है। इसके अलावा स्टडी कर पीडीएफ भी है, दो चैनल है। स्टडी कर पीडीएफ में आपको हमारी टीम की पीडीएफ मिलेगी।
मंजिल उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं, बल्कि मंजिलें उन्हें मिलती है जो जिद पर हमेशा अड़े होते हैं। दोस्तों ख्वाब बड़े होने से कुछ नहीं होता, सोच लेने से क्या होगा, सोच लेने से कुछ नहीं मिलने वाला। आपको सोचने से कुछ नहीं मिलेगा, आपको करने से मिलेगा। और जो जिद्दी लोग होते हैं उसी ने, उन्हीं ने दुनिया बदली है। जो जिद कर लेते हैं, बस मुझे ठान लिया तो ठान लिया। मैं आपको बता दूं, इतना जरूरी आपका टैलेंट भी नहीं है जितना जरूरी है कि आप दृढ़ निश्चय करके आगे बढ़े, कभी हार मत माने, वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो जिद्दी बनिए और दुनिया बदलिए। दुनिया आपके कदमों में होगी जब आप जिद्दी बनेंगे। आइए देखते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दसवां वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का उद्घाटन हाल ही में कहां पर किया गया है? Where was the tenth vibrant Gujarat global summit inaugurated? तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा गांधीनगर में किया गया। गांधीनगर इसका राइट आंसर हो जाएगा। गांधीनगर में इसका शुरुआत किया गया है। वाइब्रेंट ग्लोबल समिट का यहाँ पर, यहाँ पर उद्घाटन किया गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि सूरत में क्या हुआ, तो अभी हाल ही में सूरत में याद रखिएगा बारहवां नंबर का जो दिव्या मेला है, ठीक है, यहां पर आयोजित किया गया। ठीक है, दिव्यांगजनों के लिए मेला आयोजन किया गया है। ठीक है, द्वारका जो है दोस्तों ये पहला पर्यटन स्थल घोषित हुआ है, पहला पर्यटन स्थल घोषित हुआ है। यहाँ पर जो ड्राइवर्स है, स्कूबा ड्राइविंग यहाँ पर होगी द्वारका में, ये पहला ऐसा बना हुआ है। ठीक है, अब भाई देखते हैं दोस्तों वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का जो उद्घाटन है किसने किया है, तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है। अच्छा, अहमदाबाद में क्या हुआ है, अंतरराष्ट्रीय, आप याद रखिएगा अंतरराष्ट्रीय यहाँ पर मत्स्य सम्मेलन हुआ है। कौन सा सम्मेलन हुआ है? मत्स्य सम्मेलन का आयोजन किया गया है। फिश के प्रोडक्शन के लिए यहाँ पर इसका सम्मेलन का आयोजन किया गया। दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहां पर गांधीनगर में वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का उद्घाटन किया है, जो कब से कब तक किया जाएगा, तो 10 से लेकर 14 जनवरी तक इसका यहां पर आयोजन किया जाएगा इस समिट का। दोस्तों इसमें बहुत सारे जो बड़े-बड़े लीडर्स हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं, जैसे यूएई के जो प्रेसिडेंट है मोहम्मद बिन जायद अल नहयान, मोजाम्बिक के प्रेसिडेंट है फिलिप न्यूसी, तिमूर लेस्ते के राष्ट्रपति हैं जोस रमोस होर्टा। तो इस शिखर सम्मेलन में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, भाग लेने वाले हैं। ठीक है, देखिए जो वाइब्रेंट गुजरात शिखर सम्मेलन है ये मोदी जी जब वहां पे मुख्यमंत्री थे गुजरात के तब से चल रहा है। 2003 में इसकी यहाँ पे कल्पना की गई थी और इसने गुजरात स्टेट को बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाया है, बहुत ज्यादा यहाँ पर बेनिफिट हुआ है। इस बार इसका दसवां संस्करण है और इसकी थीम है गेटवे टू द फ्यूचर, इसकी थीम है वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट की।
इस शिखर सम्मेलन में क्या-क्या फोकस रखा गया है? तो इस शिखर सम्मेलन में मुख्य फोकस है semiconductor, green hydrogen, e mobility और अंतरिक्ष विनिर्माण यानी स्पेस मैन्युफैक्चरिंग जैसे क्षेत्रों पर इसमें फोकस किया जा रहा है। ये इसका उद्देश्य है, यह इसका मकसद है। ठीक है, अब दोस्तों इसमें होगा क्या, गुजरात से रिलेटेड current affairs को परीक्षा संजीवनी में डिस्कस करेंगे। तो अभी 2026-27 तक 500 अरब डॉलर की इसको इकोनॉमी बनाने का टारगेट रखा गया है, किसको, गुजरात राज्य को। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि अभी हाल ही में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है जिसमें सामूहिक रूप से सूर्य नमस्कार हुआ है, तो गुजरात में मेहसाणा में हुआ है। कहां पर हुआ है? गुजरात के मेहसाणा में हुआ है। ठीक है, मोढेरा नाम का गांव है, वहां पर यह रिकॉर्ड बनाया गया है। 108 स्थान पर मिलकर के सूर्य नमस्कार का आयोजन किया गया है। दोस्तों गुजरात भारत की कौन सी राजधानी बना है? तो गुजरात भारत की पेट्रो कैपिटल बना है। यहाँ पे पेट्रोलियम के बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो यहाँ पे तैयार किए जा रहे हैं। अगर आपसे पूछा जाए गुजरात राज्य की जो मछली है वो घोषित हुई है, इसका क्या नाम है? यह है घोल मछली। क्या है? घोल मछली है। इसके अलावा भूपेंद्र पटेल जो कि गुजरात के चीफ, यहाँ पर भूपेंद्र पटेल जी गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं, इन्होंने सिंह सूचना वेब ऐप का इनोग्रेशन किया है। गुजरात के बारे में देखें तो गुजरात आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसकी सीमा राजस्थान से लगती है, एमपी से लगती है, महाराष्ट्र से लगती है और सबसे लंबी जो तटीय सीमा वाला राज्य है वो गुजरात है और पाकिस्तान से इंटरनेशनल बाउंड्री लगती है। 1960 में महाराष्ट्र से अलग होकर के गुजरात की स्थापना हुई थी। गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है। आचार्य देवव्रत यहाँ के राज्यपाल हैं। ठीक है, गिर वन राष्ट्रीय उद्यान, ब्लैकबक नेशनल पार्क, वंसदा राष्ट्रीय उद्यान और समुद्री राष्ट्रीय उद्यान, ये सारे नेशनल पार्क आपको कहां पर गुजरात में देखने को मिलेंगे। आइए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट current affairs. अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा, शेरिंग टोबगे किस देश के हाल ही में नए प्रधानमंत्री बने? Tshering Tobgay will become the new prime minister of which country? तो देखिए शेरिंग टोबगे की हम बात करें तो आप याद रखिएगा भूटान इसका राइट आंसर हो जाएगा। भूटान देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं शेरिंग टोबगे। जापान के प्रधानमंत्री कौन है दोस्तों? तो जापान के जो प्रधानमंत्री हैं वो पूछा जा सकता है, यह है फूमियो किशिदा। क्या नाम है इनका? फूमियो किशिदा। मेरे साथ लिखते चलिए सभी पॉइंट्स को, आपको याद रहेगा, नोट्स जरूर बनाइए। ये फूमियो किशिदा है। देखिए वियतनाम के कौन है? फाम मिन चिन। क्या नाम है इनका? फाम मिन चिन यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, आप याद रखिएगा। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट कौन है, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति कौन है, तो आप याद रखिएगा जोको विडोडो। क्या नाम है इनका? जोको विडोडो। ठीक है, ये यहाँ के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, अब आई बात करते हैं भूटान देश के नए प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे के बारे में।
देखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि इनका संबंध किस पार्टी से है तो आप याद रखिएगा पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी, यानी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। और जो पूर्व प्रधानमंत्री जो यहाँ पर देखिए पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी जो है पूर्व प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे की पार्टी है, ठीक है, और उन्हीं पार्टी से बिलोंग करते हैं। दोस्तों यहाँ पे पीडीपी ने नेशनल असेंबली में कितनी सीटें जीती? 47 में 30 सीटें यहाँ पे जीती हैं। और शेरिंग टोबगे इससे पहले 2013 से 2018 भी भूटान के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। अब देखिए भूटान की बात आई तो भूटान की जो कैपिटल है इसे जान लीजिए, भूटान की लोकेशन जान लीजिए। आप यहाँ पे भूटान को देख पा रहे हैं, भूटान की राजधानी थिम्फू है। और जो भूटान है यहाँ पर इसके जो प्रमुख, जो साम्राज्य के प्रमुख है वो है जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक। यहाँ पे दो करेंसी का इस्तेमाल होता है, वो है भारतीय रुपया और नगुल ट्रंप का। दोस्तों अभी जो यहाँ पे भूटान से रिलेटेड current affairs को डिस्कस करते हैं। हाल ही में रूबेला को सफलतापूर्वक यहाँ पे समाप्त किया गया है, रूबेला को यहाँ पे खत्म किया है, ये भूटान ने खुद इस बात को बताया है। भूटान ने अभी फैसला किया जितने भी आवारा कुत्ते हैं उसकी नसबंदी कर दी है और ये ऐसा करने वाला दुनिया का पहला ऐसा कंट्री है, ठीक है। भूटान में कोई भी आपको ट्रैफिक लाइट नहीं देखने को मिलेगी। 1999 से यहाँ पे प्लास्टिक पर बैन है। यहाँ का जो राष्ट्रीय खेल है वो है तीरंदाजी, जिसे हम बोलते हैं आर्चरी, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14। रक्षा मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव और महानिदेशक हाल ही में कौन बने हैं? Who has become the additional secretary and director general in the ministry of defence? तो डिफेंस में यहां पर अतिरिक्त सचिव और महानिदेशक आपसे पूछा जा रहा है कौन बने हैं? समीर कुमार सिन्हा। कौन बने? समीर कुमार सिन्हा। देखिए नीना सिंह की बात करें तो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की ये डायरेक्टर बनी है। प्रमोद अग्रवाल बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के चेयरमैन बने हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के चेयरमैन प्रमोद अग्रवाल बने हैं। महेश्वर दयाल जेल महानिदेशक बने हैं। कौन बने हैं? जेल महानिदेशक कौन बने हैं? आप याद रखिएगा ये महेश्वर दयाल बने हैं, ठीक है। अब आइए जानते हैं समीर कुमार सिन्हा जी के बारे में, जो रक्षा मंत्रालय में एडिशनल सेक्रेटरी डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं। आप यहाँ पर समीर कुमार सिन्हा को देख पा रहे हैं, जिन्हें यहाँ पर अपॉइंट किया गया है, इस पद पर अपॉइंट किया गया है। समीर कुमार सिन्हा की बात करें तो ये असम मेघालय कैडर के 1994 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, जिनको अपॉइंटमेंट दी गई है। देखिए महत्वपूर्ण नियुक्तियों की बात कर लेते हैं, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। हाल ही में इरडा के फाइनेंस डायरेक्टर कौन बने? तो इनका नाम है बीके मोहंती। श्रीलंका में भारत के नए राजदूत का क्या नाम है? संतोष झा नाम है। सीएस राजन की बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक के नए अध्यक्ष बने हैं। आईटीबीपी के महानिदेशक राहुल रसगोत्रा बने हैं। अनीस दयाल सिंह सीआरपीएफ के महानिदेशक बने हैं। और रश्मि शुक्ला, कौन? रश्मि शुक्ला, आपको याद रखना है एसएसबी सीमा सशस्त्र बल और महाराष्ट्र की डीजीपी बनाई गई हैं रश्मि शुक्ला जी, ठीक है, महाराष्ट्र की डीजीपी भी बनाई गई हैं।
आइए फ्रेंड्स देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, पांचवा महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर ही रहा। हाल ही में किस राज्य के उच्च न्यायालय ने कृष्णा राजा सागर, जिसे केआरएस बोलते हैं, इस बांध में खनन और उत्खनन गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाया है? Which state high court has banned mining and quarrying activities in the Krishna Raja Sagar KRS dam? तो दोस्तों आपको कृष्णा राजा सागर जो डैम है वो कहां पे देखने को मिलेगा? कर्नाटक राज्य में आपको देखने को मिलेगा, केआरएस बांध आपको देखने को मिलेगा। अब हाई कोर्ट ने यहां पर क्यों बैन लगाया है? तो ऐसा मानते हैं कि जो 20 किलोमीटर का एरिया है वहां पर बैन लगाया है। अगर यहां पर उत्खनन किया जाएगा तो हो सकता है कि बांध को नुकसान हो, और बांध को जब नुकसान होगा तो आपको पता कितनी भारी तबाही आ सकती है। तो इसी पे ध्यान में रखते हुए यहाँ के कर्नाटक हाई कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है। आप मेरे पीछे जो देख पा रहे हैं ये कृष्णा राजा सागर बांध है और ये मांड्या जिले में है। किस जिले में है? It is located where? It is located in Mandya district. Mandya district कहां पे आपको देखने को मिलेगा? कर्नाटक राज्य में आपको मांड्या डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा। तो 20 किलोमीटर के जितने भी दायरा आता है वहां पे हर प्रकार का कोई भी माइनिंग एक्टिविटी नहीं होगा, वहां पर कोई भी उत्खनन एक्टिविटी नहीं होगा, इन सब पर प्रतिबंध लगाया है कर्नाटक हाई कोर्ट ने। तो बांध की सुरक्षा को लेकर के इस पे प्रतिबंध लगाया है। ये जो आदेश दिया है यहाँ पर आपसे ये भी पूछा जा सकता है किस डिवीजन बेंच ने दिया है, तो उसमें chief justice Prasanna V Varale और न्यायमूर्ति कृष्ण एस दीक्षित की खंडपीठ ने यह निर्णय दिया है। देखिए कृष्णा राजा सागर बांध के बारे में हम जान लेते हैं। तो इसका जो कंस्ट्रक्शन कब हुआ था? 1932 में हुआ था। किस नदी पे बना है? कावेरी नदी पे बना है। और इसकी लंबाई कितनी है? आठ हजार पांच सौ संतानवे फीट इसकी लंबाई है। देखिए इस बांध का नाम जो है मैसूर साम्राज्य के जो शासक थे कृष्णराज वोडियार चतुर्थ के नाम पर रखा गया था। और इस बांध का जो निर्माण है एम विश्वेश्वरैया ने 1932 में, कहां पर? 1932 में इसका निर्माण करवाया था। ठीक है, इंजीनियर डे मनाया जाता है एम विश्वेश्वरैया के याद में, 15 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, कावेरी नदी की बात करें तो कावेरी नदी को तमिल भाषा में पोन्नी के नाम से जाना जाता है और दक्षिण की गंगा के नाम से जाना जाता है। आप यहाँ पे कावेरी को देखें तो कावेरी का जो उद्गम होता है कहाँ से होता है? कर्नाटक के पश्चिमी घाट में ब्रह्मगिरी पहाड़ी से इसका उद्गम होता है और ये जाकर के बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इसकी सहायक नदियां हैं अर्कावती, हेमवती, शिमशा, काबिनी, हरंगी और तीर्थ। दोस्तों ईयरली Ebook लॉन्च हो गई है, आप ईयरली Ebook को डाउनलोड कर लीजिएगा जो कि आपको Studykar Application पर प्रोवाइड की जा रही है। यहां पर आपको 20 अलग-अलग डायमेंशन में आपको Ebook देखने को मिलेगा और आप सभी कमेंट बॉक्स पर इस Ebook को आप इसका फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको ये कैसी लगी, और अगर कुछ गलतियां हो भी जाती हैं तो दोस्तों आप, मैं उसे सुधार करूंगा और वापस से मैं आपको Pdf दूंगा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे साथ कंटेंट में काम करते हैं वो गलतियां करते हैं, हम इस बात को एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत और यूएई के बीच में कितने समझौते किए गए, how many agreement have been signed between India and UAE. तो देखिए भारत और यूएई के बीच में चार समझौते हुए हैं। कितने समझौते हुए? भारत और यूएई के बीच में चार समझौते हुए हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो समझौते हुए हैं ये कब हुए हैं? तो भारत और यूएई ने आई टू you to समूह के भीतर सहयोग को मजबूत करने के लिए चार यहाँ पर टैक्स समझौते, चार यहाँ पे टैक्स एग्रीमेंट को किया है। आइए जानते हैं, तो सबसे पहला जो एग्रीमेंट है वो है खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में, फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में। फूड प्रोसेसिंग क्या होता है? तो देखिए आपको पता है कि आपको जो आटा है, ठीक है, जो गेहूं है, वो किसान यहाँ पे उसका उत्पादन करता है, फिर वो जाता है पिसता आटा बनता है। अब उस आटे से बिस्किट बनता है, उस आटे से मैगी बनती है, उस आटे से बहुत सारी चीजों को, बहुत सारे हजारों प्रोडक्ट तैयार होते हैं। तो इसे कहते हैं खाद्य प्रसंस्करण, फूड प्रोसेसिंग। तो इस सेक्टर में पहला समझौता हुआ है। दूसरा समझौता हुआ है गुजरात में बंदरगाहों के निर्माण के लिए, यानी गुजरात में जो पोर्ट्स हैं उसका यहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया जाएगा यूएई की कंपनी की मदद से, ठीक है, और इसका नाम है डीपी वर्ल्ड, और गुजरात सरकार के बीच में समझौता हुआ है। तीसरा हुआ है अपारंपरिक ऊर्जा स्रोतों का दोहन करने के लिए निवेश समझौता। चौथा समझौता हेल्थ से रिलेटेड है, स्वास्थ्य से रिलेटेड यहाँ पे समझौता है। अब बात यहाँ पे आई टू you to की कर लेते हैं, तो देखो आई टू मतलब होता है इजराइल और इंडिया, और you to का मतलब होता है यूएई एंड यूएस। तो आप समझ गए इसमें चार देश हैं, आई टू you to तो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो दोस्तों इसे वेस्ट एशियन क्वाड भी कहा जाता है और 2021 में इसका गठन किया गया था। इस समूह का निर्माण करने का लक्ष्य समुद्री सुरक्षा यानी मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए इसका गठन किया गया, ठीक है। चलो आज की नॉलेज की फैक्ट्री में ही देखते हैं, तो कनेरी की गुफा कहां पर है? मुंबई में है और बौद्ध के द्वारा इसका कंस्ट्रक्शन किया गया। एलोरा की गुफा महाराष्ट्र में है, औरंगाबाद में है और बौद्ध सेवकों के द्वारा इसका कंस्ट्रक्शन किया गया। अजंता की गुफा औरंगाबाद में गुप्त शासकों के द्वारा इसका निर्माण हुआ है। एलिफेंट की गुफा मुंबई में है और इसे राष्ट्रकूट के द्वारा बनाया गया है। आइए देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला सवाल आप सभी के सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा। हाल ही में किस देश में 110 साल के बाद डॉग मीट पर बैन लगा दिया गया है? Which country has banned dog meat after 110 years? तो दोस्तों यहाँ पे साउथ कोरिया आपको याद रखना है। साउथ कोरिया, यहाँ पे डी ऑप्शन मिस हो गया है पर कोई बात नहीं, तीन ऑप्शन है। तो साउथ कोरिया में 110 साल के बाद डॉग मीट पर बैन लगाया गया है। दोस्तों अमेरिका में जो युद्ध अभ्यास होता है भारत और अमेरिका के बीच में, आपको याद रखना यह है वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच में होता है। देखिए हाल ही में श्रीलंका ने फैसला किया है कि भारत को वीजा फ्री एंट्री देगा। भारत को वीजा फ्री एंट्री देगा, कौन देगा? श्रीलंका देगा, तो आप याद रखना, ठीक है। अब आइए आते हैं दक्षिण कोरिया पर। तो आप डॉग मीट तो समझ गए होंगे कि डॉग मीट मतलब डॉग का मांस, यहाँ पर इसका सेवन किया जाता था, तो इससे जुड़ा एक कानून पेश हुआ और साउथ कोरिया में इसे बैन कर दिया गया है। 110 साल की जो पुरानी परंपरा ट्रेडिशन चल रही थी उसे यहाँ पे बैन लगाया गया है। यहाँ पर जो डॉग ब्रीडिंग है, स्लॉटर हाउस है, उसके साथ डॉग्स को बेचने और मीट खाने, इन सब पे रोक लगा दी गई है। अगर किसी ने भी इस कानून को तोड़ा या ब्रेक किया then he he will have to pay three years, यानी उसको यहाँ पे तीन साल की जेल होगी और इसके साथ साथ फाइन भी होगा। ये बात आप याद रखिएगा। देखिए साउथ कोरिया की बात आई है तो साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया दोनों एक दूसरे के दुश्मन देश हैं। जापान के बगल में आपको साउथ कोरिया देखने को मिलेगा। साउथ कोरिया जो है आप याद रखिएगा, साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल है। यू सुक योल यहाँ के राष्ट्रपति हैं, यू सुक योल यहाँ के राष्ट्रपति हैं और कोरियाई वॉन यहाँ की करेंसी है। आइए देखते हैं फ्रेंड्स आठवां महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करता हूं कि आप सभी सेशन को खूब एंजॉय कर रहे होंगे, बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट को सुन रहे होंगे। दुनिया का पहला ट्रांसपेरेंट OLED डिस्प्ले टीवी किस देश में लॉन्च किया गया है? तो फ्रेंड्स ये अमेरिका देश में OLED टीवी लॉन्च किया गया। कहां पर? अमेरिका देश में ये लॉन्च किया गया है। आइए दिखाता हूं, अभी धीरे धीरे सब कुछ बदलेगा, टेक्नोलॉजी बढ़ती है तो एडवांसमेंट होता है। देखिए भारत और रशिया के बीच में अभी कुडनकुलम, कुडनकुलम जो कुडनकुलम है ये कहां पर है? ये nuclear power plant, nuclear power plant कहां पर है? ये तमिलनाडु राज्य में है। इसको डेवलप करने के लिए समझौता हुआ है। हाल ही में आयरलैंड ने फैसला किया है कि जो शराब है, शराब है उस पर, शराब की बोतल पर चेतावनी पूरी तरीके से ये दिखाएंगे। न्यूजीलैंड ने प्लास्टिक की पॉलीथीन पर बैन लगाया है, प्लास्टिक की जो पॉलीथीन है उस पर बैन लगाया है, पतली और मोटी दोनों प्रकार की। तो दोस्तों ये आप देख पा रहे हैं ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट OLED TV, जिसमें आर पार आप देख पा रहे हैं, उसमें साथ ही साथ आपको यहाँ पर पिक्चर्स इमेजेस देखने को मिल रहे हैं। तो अमेरिका के लॉस वेगास में आयोजित हुआ था कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स शो। यहाँ पे दुनिया का सबसे पहला ट्रांसपेरेंट OLED डिस्प्ले टीवी अनवील किया गया है, यहाँ पर दिखाया गया है। 77 इंच का ये एक ग्लास डिस्प्ले लगा हुआ है और जो कि ट्रांसपेरेंट है, आप देख पा रहे हैं। और किस प्रकार से आप हाथ रखा हुआ है और हाथ को आप देख पा रहे हैं पूरा विजिबल है और साथ में पिक्चर्स और इमेजेस भी देख रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों OLED का फुल फॉर्म होता है ऑर्गेनिक लाइट इमिटिंग डायोड्स, ये इसका फुल फॉर्म होता है। दोस्तों आज की परीक्षा संजीवनी में डिस्कस करते हैं भारत का सबसे पहला ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल कहां पे खोला गया? वृंदावन मथुरा में। देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन सेल बस की शुरुआत कहां हुई? दिल्ली में। भारत का पहला three D printed post office Bengaluru में, थ्री डी प्रिंटेड टेम्पल ये कहां पे खोला गया? तेलंगाना में। और पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र ये कहां पे खोला गया? तमिलनाडु में।
आइए देखते हैं नौवां प्रश्न, 27 नंबर के राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? 27th national youth festival will be held in which city? तो ये नासिक में होगा। कहां पर होगा दोस्तों? नासिक पे इसका आयोजन किया जाएगा। 27 नंबर के राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन नासिक में इसका आयोजन किया जाएगा। देखिए यहाँ पे भुवनेश्वर में एक आप याद रखिएगा अंतरराष्ट्रीय क्या हुआ है अभी, अंतरराष्ट्रीय यहां पर जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन किया गया। जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन कहां पर किया गया है? ये भुवनेश्वर में किया गया है। कहां पर किया गया? भुवनेश्वर में। और फरीदाबाद में क्या हुआ है? विज्ञान महोत्सव हुआ है। फरीदाबाद में विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया गया। विज्ञान महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ है? फरीदाबाद में इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, अब आइए पढ़ते हैं दोस्तों। तो 12 जनवरी को महाराष्ट्र के नासिक में हुआ है सत्ताईस होगा सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन, क्योंकि स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर यूथ डे मनाया जाता है और इन्हीं की याद पर यह सेलिब्रेट किया जाएगा। हाल ही में बहुत सारे फेस्टिवल का आयोजन हुआ है, एक बार आइए उससे भी रिवाइज करते हैं। तो एंथूरियम महोत्सव कहां पर होगा? यह होता है मिजोरम में होता है। हॉर्नबिल जो 1 से लेकर 10 दिसंबर तक आयोजन हुआ पिछले वर्ष नागालैंड में। गई यात्रा ये कहाँ होता है? नेपाल में। बंगस वैली फेस्टिवल कहां पर होता है? जम्मू कश्मीर में। नुआखाई फेस्टिवल उड़ीसा में होता है। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट current affairs आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा। आईआईटी मद्रास का नया कैंपस किस देश में शुरू किया जाएगा? IIT Madras new campus will be launched in which country? तो दोस्तों आप याद रखिएगा, देखिए तंजानिया में आईआईटी का जो कैंपस है आप याद रखिएगा यहां पर भी स्थापना हो रही है। और श्रीलंका आप याद रखें, श्रीलंका यहां पर आप याद रखें, आईआईटी मद्रास यहां पर नया कैंपस खोलने वाला है। श्रीलंका के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं सुशील प्रेम जयंता ने, इन्होंने इस बात को बताया है कि श्रीलंका की कैंडी में आईआईटी मद्रास का नया कैंपस शुरू किया जाएगा। ठीक है, इससे पहले आईआईटी मद्रास ने नवंबर 2023 में नवंबर में अपना कैंपस शुरू किया है। तो धीरे धीरे प्रचार प्रसार पूरी दुनिया में हो रहा है, ये अपने ब्रांचेस को फैला रहे हैं। देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं श्रीलंका की, तो आप मेरे पीछे श्रीलंका देख पा रहे हैं। भारत और श्रीलंका के बीच में पाक स्ट्रेट है और गल्फ ऑफ मन्नार है और ये एडम्स ब्रिज है, ये एडम्स ब्रिज है जिसे हम राम सेतु कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो इसकी, जो इसके प्रेसिडेंट है वो है रानिल विक्रमसिंघे और यहाँ के जो प्रधानमंत्री दिनेश गुणवर्धने हैं और यहाँ पे जो करेंसी का इस्तेमाल होता है वो है श्रीलंकाई रुपया। दोस्तों ट्रिपल आर सेशन पर पहुंच गए हैं और हमने 10 महत्वपूर्ण current affairs को बहुत अच्छे से कवर किया। अब बारी है 10 मिनट में 35 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने की। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, 2024 में क्वाड लीडर समिट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो क्वाड लीडर समिट की मेजबानी यहां पर भारत करेगा, जो अभी स्थगित हो गया है। नेक्स्ट है, तीर्थ यात्रियों को मुफ्त हवाई यात्रा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो देश का पहला राज्य है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, किस देश के लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव को टाइम शेल्टर उपन्यास के लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया है? तो दोस्तों ये बुल्गारिया देश के हैं जिन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। कमेंट बॉक्स पे आपके आंसर रुकने नहीं चाहिए। भारत का एआई सुपर कंप्यूटर ऐरावत वैश्विक सुपर कंप्यूटिंग सूची में किस स्थान पर है? तो 75 प्लेस मिला है। नेक्स्ट है, खैबर बैलिस्टिक मिसाइल, इसका सफल परीक्षण किस देश ने किया है? ईरान देश ने इसका सफल परीक्षण किया है। प्रधानमंत्री मोदी जी किस देश में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण इन्होंने किया है? जापान में इसका इनोग्रेशन हुआ है। हिंदुजा ग्रुप के अध्यक्ष कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो इनका नाम है श्री चंद परमानंद हिंदुजा, जिनका निधन हो गया है। संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो इनका नाम है एमी पोप। नेक्स्ट है, किस देश की माउंट एटना ज्वालामुखी में फिर से एक बार वापस से विस्फोट हुआ है? तो माउंट एटना ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ कहां पर ही? इटली में। कहां पर? इटली में। भारतीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर किसे अपॉइंट किया है? तो एडिडास को यहाँ पर किट स्पॉन्सर बनाया गया है। दोस्तों कल था 10 जनवरी और 10 जनवरी के Current Affairs का रिवीजन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और 10 जनवरी के Current Affairs को यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए रिवाइज कराऊंगा। आइए देखते हैं 10 जनवरी के Current Affairs. यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की 46वें सेशन की अध्यक्षता और मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत जुलाई मंथ में करने वाला है। राशिद खान का निधन हो गया, वह कौन थे? तो राशिद खान दोस्तों क्लासिकल सिंगर थे, शास्त्रीय गायक थे जिनका निधन हुआ है। गैब्रियल अटल किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो गैब्रियल अटल ये फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर बने जो कि L G B T Q plus community को बिलोंग करते हैं। लोकसभा के कितने सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार सम्मानित किया? तो यहाँ पे 5 सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार सम्मानित किया गया। अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की पहली बैठक कहां पर आयोजित की गई? तो कोलकाता में इसका आयोजन किया गया। अंतर्देशीय पर्पल उत्सव 2024 का आयोजन किस राज्य में हुआ? गोवा में इसका आयोजन किया गया। पुस्तक फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी, इस पुस्तक को किसने लिखा है? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने लिखा है। किस देश ने लक्षद्वीप में आ लवड़ी कार्यक्रम शुरू किया है? तो इजराइल ने आ लवड़ी कार्यक्रम को शुरू किया है। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हिंदी दिवस हर साल 10 जनवरी को मनाया जाता है। किस राज्य में योग्य श्री योजना की शुरुआत की गई है? तो वेस्ट बंगाल में योग्य श्री एससी और एसटी के जो यहाँ पर जो एससी एसटी है उनको यहाँ पे फ्री कोचिंग दिया जाएगा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। दोस्तों यहाँ पे ल्यूसेंट जीके में कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके के क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। तो आनंद मठ, मठ के लेखक कौन है? तो ये है बंकिम चंद्र चटर्जी। भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो भूदान आंदोलन को विनोबा भावे ने शुरू किया था। किसने किया था? विनोबा भावे ने स्टार्ट किया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं, विनोबा भावे लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं अरविंद घोष। बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी में सत्रह सौ चौरासी के प्रवर्तक कौन रह चुके हैं? तो इनका नाम है सर विलियम जोन्स। क्या नाम है इनका? सर विलियम जोन्स इनका नाम है। नेक्स्ट है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई थी? तो कैबिनेट मिशन। लास्ट आई थी लॉरेंस अलेक्जेंडर स्टेफोर्ड क्रिप्स आए थे। दोस्तों 11 जनवरी के Current Affairs का आपका टेस्ट लेने वाला हूं। आपने बहुत अच्छे से Current Affairs पढ़ा, अब बारी है आपकी टेस्ट की। तो आइए देखते हैं आप कितना स्कोर करने वाले हैं इस टेस्ट में। Art and capital passport index पे भारत की रैंक क्या है? तो भारत की rank art and capital passport index में सिक्सटी सिक्स है। कौन सा राज्य पेट्रो कैपिटल बन गया है? तो गुजरात राज्य पेट्रो राजधानी बना है। गिर वन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? गुजरात राज्य में गिर वन राष्ट्रीय उद्यान है। भूटान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो तीरंदाजी आर्चरी भूटान का राष्ट्रीय खेल है। श्रीलंका में भारत के नए राजदूत बने, इनका क्या नाम है? संतोष झा इनका नाम है। कृष्णा राजा सागर केआरएस बांध किस राज्य में है? तो कर्नाटक राज्य में केआरएस बांध है। एलोरा की गुफा किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र राज्य में एलोरा की गुफा है। यू सुक योल किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति बने हैं। शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो ये पहला देश आयरलैंड है। भारत का पहला ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल कहां पर खोला गया है? तो ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल वृंदावन में, मथुरा में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा इसका इनोग्रेशन किया गया है। ठीक है दोस्तों, आज का सवाल जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है, सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। आपको यहाँ पर एक इमेज दिखाई जा रही है, आपको पहचानना ये इमेज किस व्यक्ति की है और इनके बारे में आपको तीन से चार लाइनें लिखनी है। दोस्तों Current Affairs ईयरली यहाँ पे लॉन्च है, आप इसे Current Affairs ईयरली को आप लॉन्च कर सकते हैं, आ, मतलब आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपको हमारे Studykar Application पर उपलब्ध करवाई जा रही है। यहाँ पर मैं आपको सैंपल दिखा रहा हूँ, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप Raja Gupta current affairs YouTube channel को जरूर फॉलो करें। दोस्तों सुबह सात बजे आप याद रखिएगा, अभी सात बजे स्टैटिक जीके की जो क्लास है राजेश सर लेंगे, और फिर आठ बजे सुबह से एट ए एम पर आयास सर आपकी मैथ्स का फाउंडेशन बैच लेंगे, आप जरूर जुड़िएगा सात से आठ के बीच में। और शाम को दोस्तों जो आपकी क्लास का टाइमिंग हो जाता है वो ये आठ से लेके आपका ग्यारह बजे तक रहेगा। आठ से नौ वापस से आयास सर मैथ्स का प्रैक्टिस बैच कराएंगे, नौ से दस टेन थाउजेंड क्वेश्चन राजेश सर कराएंगे और दस से ग्यारह रीजनिंग की क्लास होगी। तो आप इन सभी क्लासेस को ज्वाइन करिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलने का समय हो गया है, आशा करता हूं आप सभी अच्छे से पढ़ रहे होंगे और आपकी कोई भी किसी प्रकार का कोई भी क्वेरी हो कमेंट बॉक्स पे लिखिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं कल सुबह छह बजे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।